देखें इस वीडियो में हम कंसिस्टेंसी पढ़ेंगे देखते हैं कंसिस्टेंसी का मतलब क्या है मालीजे आपके अकाउंट बैलेंस में इस समय कितने रुपए है जीरो ठीक है हमने डाले 100 रुपए ठीक है बहुत बढ़िया बैंक में जाके 100 रुपए डाल दिया फिर कंसिस्टेंसी की फॉर्मल परिवहाचा देख लेता है बोल रहा है वेन मोर देन वन क्लाइंट रिक्वेस्ट दा सिस्टम कहने का मतलब क्या है मान लीजे मैं मूवी बुक कर रहा हूँ और मूवी में चार सीविट है ठीक है मैं कहा हूँ मान लीजे मैं डैली में हूँ और एक बंदा है ये कहा है पूने में मान लीजे ठीक है बहुत बढ़िया और थोड़ा डी सेंटरलाइजेशन है डैली में ज पूनने के सरवर से खसका से तुरंत इस पुरंत इस बैंदे ने पूंहे बंधे और सबनाने का इसके कोई भून है जैसे ही डाले वाले बंदे ने टिकट करी थी तुरंत इहां तोड़ा सा यहां पर अलग बिब है यहां पर अलग भी है तो यह क्या है यह एक डूसरे से सिंंग होने में टाइम लगेंगा टो रिए अन किया है इनकंसिस्टेनसी हुग इन YouTube स्टम और डिफ्रेंट क्लाइंड जो है डिफ्रेंट रेस्पोंस लेते हैं यू टू सम री सेंट अपडेट टैट है अब हम बात करें मॉनोलिथिक की एंड डिस्ट्रेब्योटेड सिस्टम की किसमें ज्यादा कंसिस्टेंट्रेंसी होती है कि इसमें कम होती है इसमें क्या है इसमें सारी चीज Di Battle और इसमें रेख मंणोन डिस्टेब्योटिटीड है और कॉमपोनेट जो हैं और और यह में फसमें लेते हैं इसमें कोई नहीं लीमोलिघ्ट कंस्टेंट घरए Hmm Ana ज़ेंदें यहाँ पेड क्योंकि distributed system कोई बंदा इस server से करेगा कोई बंदा इस server से करेगा मा लीज़ा सबसे पहले इस से हो गया सबसे पहले इस पहो गया तो ये वाला server update हो जाएगा ठीक है और इन दोनों server को update होने वे time लाएगा मा लेते हैं t1, मा लेते हैं t2 तो अगर मैं बात करूँ max of t1, t2, max of t1, t2, बोल देते हैं tmax, यानि कि tmax time के लिए हमारा जब पूरा का पूरा system है, वो inconsistent रहेगा, तो हम इसको कैसे consistent कर सकते हैं, यह देखेगा, तो क्या बढ़ने जा रहे हैं, factors improving consistency, पहला तरीका क्या है भई, network की speed बढ़ा देजे, speed बढ़ हो जाते, आप read को stop ही कर दीजे, समझे रहे बात को, जैसे कोई सरकारी website होती है, यह करते हैं, जब system update कर रहे होते हैं, तो यह website को ही down कर देते हैं, ठीक है, तीसा तरीका क्या है, replication based on distance aware strategies, मतलब की हमें पता होना चीए, कि देखें कि बाई, अगर servers आस पास हैंक दूसरे के, तो आपे synchronization में help मिलेगी, तो जो आप replication कर रहे हैं, servers का, उनको पास पास रख लीजे, तो क्या क्या है, factors improving consistency, read operation stop कर दीजे, अब तक की सारे servers update नहीं हो जाते हैं, network की speed बढ़ा दीजे, और distance कम कर दीजे between replicas, अब देखते हैं, types of consistency, पहला है strong consistency, दूसरा है eventual consistency, and तीसरा है weak consistency, by strong consistency का मतलब क्या है, when the system does not allow any read operations, until all the nodes with the replicated data are updated, याने कि जब तक सारे के सारे replicas update नहीं हो जाते, synchronize नहीं हो जाते, तब तक read operation बंद कर दिया जाए, ठीक है, तो by strong consistency में हमेशा सही data read होगा, ठीक है, कोई dirty read नहीं होगा, अब देखते हैं, eventual consistency क्या होती है, बोल रहा है भाई, यूजर read requests are not halted, यानिक जैसे कि हम strong consistency में read requests बंद कर दे रहे थे, जब तक कि सारे servers update नहीं हो जाते, eventual consistency में ऐसा नहीं करते, उसमें read operation होने देते हैं, ठीक है, होता क्या है eventual consistency में, वो धीरे धीरे सारे server अपने आप consistent बन जाते हैं, ठीक है, तो some users might receive all data, but eventually all the data is updated to the latest data, समझ र consistency, weak consistency model में क्या होता है, कि ये जरूरी ही नहीं होता, कि सभी nodes update किये जाएं, समर्य वात को, माल लिजे तीन node हैं, तो ये जरूरी नहीं है, कि सारे के सारे synchronization में रहें, वो business logic में depend करता है, कि आपका business logic क्या है, आप कौन सा select करेंगे, weak consistent, select करेंगे, eventual या फिर strong, आप जैसे train म consistent, जैसे कि कोई social media, अगर आपके दोस्त के post एकदम से नहीं आते हैं, आपके पास, तो कोई tension वाली बात नहीं है, लेकिन अगर same ticket, दो बंदे book कर लेते हैं, हाँ, तो दिक्कत वाली बात है, तो देखे, इस वीडियो में हमने consistency पढ़ी, consistency की definition देखी, और देखा, कि consistency कितने तरीकी होती है, strong, eventual and weak, हमने देखा, monolithic and distributed system में consistency कैसे कैसे होती, किसकी काम होती, किसकी जाधा होती, हमने देखा, factors improving consistency,